पाली, सिरोही, अजमेर और टोंक में अगले कुछ घंटे भारी बारिश का रेड अलर्ट जुआरी किया है तो वही साथ जिलो में बारिश का औरेंज अलर्ट जुआरी किया गया मौसम वभाग के मताबक आज कोटा, बारा, बूंदी, दौसा, करॉली, सवाई मादोपुर और टोंक में भारी बारिश हो सकती है जबकि छे जिलो में मध्यम से भारी बारिश का यलो अलर्ट जुआरी किया गया यह जिले हैं अजमेर, जैपूर, भिलवाड़ा, चित्तोडगर, धौलपूर और जालावार जहां मध्यम से भारी बारिश हो सकती है जिसमें मौसम विभाग में राजस्थान के लगले तीन घंटे मुश्किल भरे बताए है विपण जूइत उफान राजस्थान पहुचने के बाद कई जिलों के हालात विकड़ गए जिसके बाद मौसम विभाग की तरफ से पाली, सिरोही, अजमेर और टोंक जिलो को रेड अलर्ट दिया गया मौसम विभाग ने राजिस्तान के इन जिलों में भारी बारिश के साथ तूफानी हवाओ की चेतावनी चारी की और लोगों को आगहा किया कि वो सुरक्षित स्थानों पर पहुँच जाए जबकि विपड़ जोय तूफान पिशल 24 घंटे से राजिस्तान में कहर बर पा रहा है उधर आजिस्तान के जालोर में विपड़ जोय तूफान की वज़े से उपनाई नदी ने हाइवे पर आफ़त लादी भीशन बारिश की वज़े से हाइवे के उपर से बहरेई बामणी नदी के सेलाब में दरजनों ट्रक भस गए जिसके बाद प्रिशासन को सेना की मदद लेनी पड़ी बिफड जोय तूफान की वज़े से पिशले 24 घंटे से लगातार हो रही बारिश की वज़े से जालोर में बहने वाली बामणी नदी ओवर फ्लो हो गए और उसका सेलाब दिली एहंदाबाद हाइवे पर देखने को में से उनके चालक और सहीयोग्यों को बाहर निकाला उदर आजस्तान में बेपर जोय तूफान को देखते हुए मौसर विभाग ने कई जिलो में भारी बारिश का येलो और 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 जारी कर दिया पिशले 24 घंटे से जादा वक्त से बारिश ने कई जिलो में हाल सवाई माधोपूर और टोंक में भारी बारिश के जेतावनी ती गई इसके लावा मौसर विभाग ने अजमेट जैपूर भिलवाड़ा चतोडगर धौलपूर और जालवाड के लिए यलो अलर्ट जारी किया यानि राजस्तार में भीशण बारिश और तोफानी हवाव का सलसिला अभी जारी रहने वाला है पुशकर में बिपड़ जौई का सर दिखना शुरू हो चुका है तेज हवाव के साथ कई इलाकों में जलभराव के स्थिती पैदा हो गई लेकिन बरसाती पानी के साथ सीव रिज और नालियों का गंदा पानी भी सरोवर में गिरने से पुरोहित बेहत नाराज है जोदपूर में दो दिनों से लगाता रुक रुक कर हो रही बारिश लोगों के लिए मुसीबत बन चुकी है जोदपूर संभाग के जालोर और बाडमेर जिले में तूफान का सबसे ज़ादा असर देखने को मिल रहा है इन जिलों के कई लाकों में जलभराब के चलते सेकड़ों लोगों को शिफ्ट किया गया जोदपूर के कई निश्लों इलाकों में पानी जमा होने से वहां रहने वाले लोग मुश्किल में आ गए वीजस इलाके में नटबस्ती में बने कुछ घरों में बारिश का पानी खुज गया जिसके बाद लोगों को सारी रात पलंग पर बैट कर गुजारनी पड़ी और इसी भी जमू कश्मीर में भी तूफान का असर देखने को मिला वहां पर तूफानी हवाओ की वज़े से एक स्कूटर उड़कर बिजली के पोल पर जाकर फस गया और तूफानी हवाओ के शाथ होने के बाद जब लोगों ने स्कूटर को बिजली के खंबे में भसा देखा तो वहां लोगों की भीर जुट गए हवाई इतनी तेज सी कि उन्होंने भारी स्कूटर को भी तिनके की तरह उड़ा दिया बताया गया कि जम्मू शेहर में दोफैर के वक्त एक सलून के बार खड़ा स्कूटर तूफानी हवाओ की चपेट में आ गया और तूफान गुजरने के बाद लोगों ने उस्कूटर को बिजली के पोल पर लटका हुआ देखा बारी तूफान को देखते हुए प्रिशासन ने जम्मू तवी नदी के किनारे रहने वालों को भी सुरक्षित स्थानों की तरफ जाने की चेता में जारी करती और इसी भी जम्मू कश्मीर के पुँच में भीशन बारिश के बाद बार जैसे हलाद बन गए उफनाई नदी सड़क के उपर से बहती हुई दिखाई थी जिसकी वज़े से सड़क के दोनों तरफ वानों की लंबी का तार लग गए भीशन बारिश की वज़े से पुँच के सखी मैदान और अड़ी इलाके में बार जैसे हलाद बन गए सड़क के उपर से बह रही नदी के तेज भाव में एक गाड़ी फस कली उदर उत्राकंड के चमोली जिले में स्थापित हेमकुंट साहिब में भी मौसम खराब हो गया लगातार हो रही बारिश और बर्फ बारी की वज़े से श्रद्धालों को मुश्किलों का सामना करना पड़ा और हमकुंट साहिब जाने वाले रास्तों पर बर्फ और बारिश की वज़े से फिसलन हो गई जिसकी वज़े से हमकुंट साहिब पहुचने वाले श्रद्धालों को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है लगातार हो रही बारिश और बर्फारी के वज़े से मौसम बेहत खराब हो गया हेमकुंड साहिब की चोटिया बर्फ की सफेज चादर से धकी दिखाई देने लगी लेकिन इन सब के बीच हेमकुंड साहिब पहुचने वाले श्रधालू का जोश बना हुआ है और हर देट धाई हज़ार से जादा श्रधालू वहां पहुच रही है उदर बिहार में लगातार हो रही तेज दूप की वज़े से लोग हीट वेव का शिकार हो रहे हैं हीट वेव के शिकार सेकडो मरीज धर देन अस्पताल पहुच रहे है पटना के नालंदा मेडिकल कॉलेज में पिछले तीन दिनों में हीट वेव की वज़े से 24 लोगों की मौत हो गई प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी 21 जून से 24 जून तक अमेरिका के दौरे पर होंगे न्यूयॉक में पियम मोधी के स्वागत के लिए दो रोज शोरों से तैयारिये चल रखी है न्यूयोग के टाइम स्वायर पर पिये मोधी के स्वागत की तैयारियों में लगे लोगों में गजब का उत्साहा देखने को मिला, वहाँ पर कई लोग अपने हातों में पिये मोधी के स्वागत वाले बैनर और पोस्टर लिए खड़े हुए दिखाए थे, तो कुछ लोग हातों में तिरंगा लिए हुए थे, वहां मौजूद लोगों ने काया कि जब पिये मोधी वहां आते हैं तो उन्हें काफी गर्व महसूस होता है, लोगों ने काया कि पिये मोधी के नेतरुत में विदेशों में भारत का मान बढ़ा है। वह देखकर कम से कम भारत की जनता यहां काफी अपने आपको मजबूत महसूस करती है, यह पूरुष है, महिला है, मैनेटन के कई जगहों से आई हुए है, यहां पर टाइम स्क्वाइर पर जमा हो रहे है, और मैं जगदीश भाई, जगदीश भाई आपर लगदीश भाई आपका नाप टाइड इस एक्तर पतल प्राइड पर लुएसे, थाक्तर प्राइड पतल प्राइड प्राइड पिपल न्यू यहां क्यों कि नौ साल में जो भारत यह पास्पोर्ट की इज़त थी, वो कितना गुना बहर गई है, आप देख रहे हैं, आज पादर्स दे है, इतने सारे hundreds of people have come, प्राइमिस्टर मोदी जी को welcome लिए, आज वो दिखा रहे हैं कि मोदी जी को कितना प्यार करते हैं, डियास्पोरा, there are no words. मैंनो आप कहा से हैं? मैं हूंतु काशी से, नेपाल से, अभी यूएस आ गई हूं, महाराज लक्ष्मी हूं.